रुक करेंगे अगली खबर का अभी बुलंड शेयर हिंसा के सवालों ने योगी सरकार का पीछा भी नहीं छोड़ा कि इसी बीच गाजीपुर में भी एक ऐसी वारदात हुई पत्थर उठाए भीड ने एक सिपाही की जान ले ली आरोप है कि कल शाम को पीएम के कारकरम से लौट रैपुलस वालों पर निशाथ पाटी के कारेकरताओं ने बत्राफ किया ये गाजीपुर में हुए बवाल का 34 सेकेंड का वीडियो है गुस्से में पागल भीड बार-बार मारो-मारो चीख रही है तस-बीस नहीं सैक्णों की भीड दिख रही है सड़क पर विख्रे पत्थर खूने हिंसा की गवाही दे रहे है इसी भीड में मौजू अद्लोग सड़क से पत्थर उठा कर फेकते दिख रहे है ये बस भी पत्थराव का शिकार हुई है सभी शीशे चूटे हैं वीडियो को गौश से देखें तो भीड के सामने पुलिस की मौजूद्गी है एक पुलिस वाला इसी भीड के पास दिख रहा है देखने में यही लग रहा है कि वो लोगों को पत्थर फेकने से रोक रहा है गाजीपुर में शनिवार को पीएम मोदी का कारेकरम था शाम करीब साड़े पांच बजे कारेकरम की ड्यूटी से लौट रहे पुलिस कर्मियों का सामना भड़की भीड से हुआ जाम खुलवाने की कोशिश कर रही पुलिस पर निशाद पार्टी के कारेकरताओं ने इट पत्थर लाठी डंडो से हमला बोल दिया इसमें सुरेश प्रताफ वजस नाम की सिपाही को गहरी चोटे आई और उसने अस्पदाल पहुँचने से पहले ही दम तोड़ दिया पुलिस के मुदाबिक निशाद पार्टी के कारेकरता आरक्षन के लिए धरना देना चाहते थे पीम के कारक्रम के चलते पुलिस ने धरने की इजाज़त से इनकार कर दिया और निशाद पार्टी के कुछ नेताओं को पहले ही गरफतार कर लिया गरफतारी के खलाफ कटवा मूर चौकी पर भीर ने जाम लगा दिया पुलिस जाम खुलवा ने पहुची तो पत्थगाव शुरू हो गया हमले में सिपाही की मौत के अलावा कुछ पुलिस कर्मी जख्मी भी हुए वारदात में अपने साथी को खोने वाले सीओ मैपाल पाठग मीडिया से बात करते हुए भावुख हो गए पुलन शहर इंजा के बाद गाजिपुर में सिपाही की मौत ने एक बार फिर यूपी में कानून विवस्था पर सवाल खड़े कर दिये हैं बार बार भीर का निशाना पुलिस स्वाले बन नहीं है गाजिपुर से विनेकुमार सिंग के साथ आज तक भी रूप और गाजिपुर हिंसा में पुलिस ने डिएर सौसे जादा लोगों के खलाफ फियार की है 11 लोग गिरफतार हुए हैं गाजिपुर हिंसा पर विपक्ष योगी सरकार को गेर रही है निशाद पार्टी का आरोफ है कि साजिश के तहट हिंसा बीजेपी ने भरकाई है सोचिए यूपी में सड़क पर पुलिस ही मॉब लिंचिंग का शिकार हो गई तो जनिता की सुरक्षय कैसे होगी तस्वीरों से साफ है भीड के मन में कानून को लेकर कोई खौफ नहीं है ऐसी ही भीड बुलंद शहर में भी थी जो थाने पर लगातार पत्थर मार रही थी दोनों तस्वीरे देखी आपको यही लगेगा कि यूपी में भीड तंत्र हावी हो रहा है सत्ता में आते ही मुख्यमंत्री योगी ने अपराधियों को चेताव नहीं दी थी कि वो सुधर जाएं या जेल जाएं लेकिन बुलंद शहर और गाजीपुर में जो हुआ उससे यही लग रहा है कि भीड के मन में एनकाउंटर यूपी का कोई डर नहीं है गाजीपुर हिंसा का आरूप निशाद पार्टी के कारेकरताओं पर लग रहा है लेकिन पार्टी इससे इंकार कर रही है सिपाही की मौत कमामला पिछली जाती के अंदोलन से जुड़ा है लेहाजा राजनीत भी शुरू हो गई है मैं ये जरूर मानता हूँ कि सरकार को भीड तंतर को कावो में रखने का कावो में लाने का प्रयास करना चाहिए और अपने भारती जन्ता पार्टी को अपने उन नेताओं को कावो में करना चाहिए जो किसी भी तरीके से भीड तंतर को बढ़ावा देते है क्योंकि सरकार ने म्रतक सिपाही के परिवार को 50 लाग मुआफ़जा और एक सदर से को सरकारी नौकरी का एलान कर दिया है मामले की जाच के आदेश दिये हैं गाजीपुर से विनेकुमार सिंग के साथ आज तक बेरो के दिये हैं